तो आईएनसी की आईएनसी की पहली मीटिंग कहाँ हुई थी? बॉम्बे में होती, बॉम्बे में, ओके। इसके जो उस टाइम प्रेसिडेंट थे, हर मीटिंग होती थी हर साल, उसके प्रेसिडेंट रहते थे। प्रेसिडेंट के बारे में क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में। देखो पहली मीटिंग हुई थी मुंबई में, उसके प्रेसिडेंट कौन थे? W C Banerjee, W C Banerjee Mumbai में होती 1885 में, ओके। इसमें कितने डेलीगेट्स ने पार्टिसिपेट किया था? क्वेश्चन आता है कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। तो पहली मीटिंग में 72 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, ओके। अब चलते हैं आगे, 1886, 1886 में जो है, जो बदरुद्दीन, सॉरी, दादा नेहरूजी, दादा भाई नेहरूजी इसके प्रेसिडेंट बनते हैं। दादा भाई नेहरूजी इसमें कितने पार्टिसिपेट करते हैं? 436 डेलीगेट्स पार्टिसिपेट करते हैं। ये मीटिंग कहाँ होती है? कलकत्ता में होती है। पहली कहाँ हुई? मुंबई में, ओके। दूसरी हुई कलकत्ता में। तीसरी कहाँ हुई? तीसरी आपकी हुई मद्रास में, 1887 मद्रास, 1887 मद्रास। इसमें कौन थे प्रेसिडेंट? इसमें प्रेसिडेंट थे आपके बदरुद्दीन तैयब, बदरुद्दीन तैयब, बदरुद्दीन, बदरुद्दीन तैयब, तैयब जी थे, बदरुद्दीन तैयब जी थे, ओके। ये कहाँ हुई थी? मद्रास में हुई थी 1887। 1888 की मीटिंग कहाँ हुई थी? 1888, यही थी आपके इलाहाबाद में, यूपी, इलाहाबाद यूपी, इलाहाबाद यूपी में। इसके जो थे, और बदरुद्दीन तैयब जी जो पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट थे आईएनसी के, ये याद रखना है, ओके। और सबसे पहले कौन थे? वीसी बनर्जी। जॉर्ज यूल थे पहले इंग्लिश या पहले यूरोपियन जो, जो थे प्रेसिडेंट बने जॉर्ज यूल, ठीक है। जॉर्ज यूले, क्या कोई यूले बोलता है, कोई यूल बोलता है, ओके, ठीक है। अब बात करते हैं जब आप दादा भाई नेहरूजी ने कितनी बार पार्टी, कितनी बार इसके अध्यक्ष बने दादा भाई नेहरूजी प्रेसिडेंट बने थे? इसके दादा भाई नेहरूजी आपके जो है, दादा भाई नेहरूजी जो है इसके 3 बार प्रेसिडेंट बने थे, सिर्फ 3 बार। ये क्वेश्चन पूछा गया है। देखो और भी पढ़ेंगे अभी, और भी पढ़ेंगे, बट पहले मैं जो थोड़े से इंपॉर्टेंट हैं जिनके साथ कहानी रिलेशन नहीं है उन्हें बता, बताता हूँ। एक था 1917 का, पहली वुमेन जो आईएनसी का प्रेसिडेंट बनी, Annie Besant, Annie Besant, Annie Besant, okay, Annie Besant थी जो पहली वुमेन थी जो आईएनसी के प्रेसिडेंट बनी। कहाँ, कहाँ हुआ था इनका? कलकत्ता में, कलकत्ता, कलकत्ता में सेशन था आई थिंक, कलकत्ता या फिर लाहौर, शायद कलकत्ता था, कलकत्ता, कलकत्ता में इनका सेशन था 1917 में। इन्होंने इसको लीड किया, प्रेसिडेंट बनी, ओके। इनकी दो बुकों के नाम थे, कॉमनवेल, एक न्यू, न्यू इंडिया। इनकी बुकों के नाम याद रखना, कॉमनवेल और न्यू इंडिया। फिर आते हैं first Indian president of INC कौन थी? सरोजिनी नायडू, सरोजिनी, Sarojini Naidu, N A D U Naidu, ठीक है। सरोजिनी नायडू थी 1925 में, 1925 में प्रेसिडेंट बनी आईएनसी की। अब एकमात्र ऐसा सेशन जिसे गांधी जी ने लीड किया, बेलगांव सेशन। बेलगांव सेशन, बेलगांव कहाँ है? बेलगांव कहाँ है? आप कमेंट बॉक्स में करना बेलगांव कहाँ है, ठीक है। अब महात्मा जी, महात्मा गांधी जी ने इससे लीड किया बेलगांव सेशन को, प्रेसिडेंट बने, मतलब प्रेसिडेंट बने 1924 में इस सेशन को लीड किया। और सरोजिनी नायडू का सेशन कहाँ था? कानपुर में 1925, ये भी याद रखना, कानपुर 1925, 1925। एक क्वेश्चन आता है, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में, उनसे हम उस टाइम आईएनसी के प्रेसिडेंट कौन थे? उस टाइम आईएनसी के प्रेसिडेंट जवाहरलाल नेहरू जी थे। 1946 में कौन थे? 1946 में जेबी कृपलानी जी थे। अब एक चीज़ बताओ आप, अ, चलो मैं ही बता देता हूँ, चार साल, चार ऐसे ईयर थे जिसमें आईएनसी की मीटिंग नहीं हुई, 1930, 1935, 1941, 1945। इसमें आईएनसी की कोई भी मीटिंग नहीं हुई थी, कोई भी सेशन नहीं हुआ था। हर साल सेशन होते थे, कोई भी सेशन नहीं हुआ। ओके, अब चलते हैं हम कुछ, आ, कुछ जो होते मूवमेंट्स हुए थे। सबसे देखो 1888 हम तक हम आ गए थे, सत्रह सौ चौसठ चौसठ पैंसठ पढ़ लिया था हमने, 1885 पढ़ा था। अब बात करते हैं, थोड़ा सा आ, स्वामी विवेकानंद जी के बारे में पढ़ लेते हैं। स्वामी विवेकानंद जी के बारे में, स्वामी विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद जी के बारे में आपको बता देते हैं। स्वामी विवेकानंद जी के बारे में जान लो। इन्होंने जो है रामकृष्ण मिशन चलाया था, Ramakrishna mission, Ramakrishna mission, Ramakrishna mission, ठीक है, ओके। कब चलाया था? Eighteen ninety seven, eighteen ninety seven में चलाया था। और इन्होंने एक मीटिंग भी हेल्ड की थी शिकागो में 1893 में, 1893 में, 1893 में शिकागो में, शिकागो में इन्होंने मीटिंग भी हेल्ड की थी, जहाँ पर इन्होंने भाषण दिया था, बहुत तगड़ा भाषण दिया था, वो भी हिंदी में, बहुत। ओके, और इनका ओरिजिनल नेम क्या था? इनका ओरिजिनल नेम था नरेंद्र, नरेंद्र नाथ दत्त, नरेंद्र नाथ दत्त, नरेंद्र नाथ दत्त। उनतालीस साल की एज में इनकी मृत्यु हो जाती है, इनकी ये मृत्यु हो जाती है इनकी, ठीक है। इतना इनके बारे में जानना है। और इनके गुरु का नाम आप देखो, इनके गुरु का ओरिजिनल नाम क्या था? घटो, घटोत्कच कुछ करके ऐसी था, घटोत्कच उपाध्याय करके इनके गुरु का नाम था, ठीक है। अब एक आता है young young Bengal movement, young Bengal movement, young Bengal movement, इसे किसने लीड किया था? तो बस इसमें नाम याद रखना है, हेनरी, हेनरी लुइस, Henry Louis V Derozio, Henry Louis H L V करके आता ऑप्शन में, एच एल वी, ओके। ये टीचर थे हिंदू कॉलेज में, ठीक है। इसमें और कुछ याद नहीं करना है, शिकागो का मैंने आपको बता दिया, ठीक है। और अब बात करते हैं, अब चलते हैं आगे, अब चलते हैं हम 1905 में क्या हुआ था, 1905 में क्या हुआ था, और 1905 से आप आगे चलते जाएंगे। 1905, 1905 में क्या हुआ था, 1905 में बंगाल पार्टीशन हुआ था, बंगाल पार्टीशन हुआ 1905 में, 1905 में हुआ Bengal partition. Bengal partition, Bengal partition क्यों हुआ? बंगाल पार्टीशन इसलिए हुआ था क्योंकि यहाँ क्या हुआ, दो अलग-अलग ग्रुप बन गए। देखो जैसे कि जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी तो इंडियन नेशनल कांग्रेस में दो ग्रुप बटने शुरू हो गए, एक तो मॉडर्निस्ट हो गए, एक एक्सट्रीमिस्ट हो गए। मॉडर्निस्ट वे होते थे जो कि एक प्रोसेस यानी कि कास्ट वास्ट को नहीं सोचते थे, ना रिलीजन को सोचते थे, और तो यानी कि इनका मतलब था कि शांतिपूर्वक हम अपना काम निकाल लें अंग्रेजों से, अपने ऑब्जेक्टिव को ऑब्टेन कर लें। बट एक्सट्रीमिस्ट का अलग था। एक्सट्रीमिस्ट का क्या था, एक्सट्रीमिस्ट का ये था कि हमें छीनना पड़ेगा इनसे सब चीज़, हमें छीननी पड़ेगी इनसे सब चीज़, ओके। तो एक्सट्रीमिस्ट अगर ऑप्शन में आ जाए, एक्सट्रीमिस्ट कौन कौन थे, तो याद रखना लाल बाल पाल, लाल बाल पाल याद रखना है, घोष जी को याद रखना है, ठीक है। चार, तीन चार नाम याद रखने, और जो भी थे सारे एक्सट्रीमिस्ट मॉडर्निस्ट थे, ठीक है। अब बात करते हैं फिर क्या हुआ 1905 में, ऐसा क्या हुआ जो विभाजन। अब जब सोच अलग हो गई तो सिंपल सी बात है, तो डिवाइडेशन तो होना था। सॉरी ये तो, तो 1907 में सूरत स्प्लिट होता है, 1907 में। 1905 की कहानी अलग है, थोड़ी सी रुको। 1907 में सूरत स्प्लिट होता है, सूरत स्प्लिट में मॉडर्निस्ट एक्सट्रीमिस्ट डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। 1905 की कहानी, 1905 में क्या होता है, बंगाल का विभाजन हुआ है, बंगाल का पार्टीशन हुआ, बंगाल का पार्टिसिपन, पार्टिसिप, पार्टीशन हुआ बंगाल का। अक्ष 16 अक्टूबर 1905 में ये अपना एस्टेब्लिश कर दिया इन्होंने, यानी कि पार्टिसिपेशन को मानी, यानी कि वो दे दी, मंजूरी दे दी, मतलब पूरा अप्लाई हो गया उन सोलह अगस्त, सोलह अक्टूबर से, ठीक है। उसके बाद में इसमें इन्होंने क्यों किया था ऐसा, क्यों किया था इन्होंने ये कहा कि हमें जो है बड़ा राज्य है बंगाल, तो इसे चलाने में दिक्कत आ रही है, बट इनका मेन मोटिव था डिवाइड करो और राज करो, यानी कि फूट डालने की नीति और राज करो, यानी कि अलग अलग, क्योंकि यहाँ जो है अलग अलग चीज़ें माइंड में डेवलप होती जा रही थी, लोग भड़कते जा रहे थे, ठीक है। फिर एक बात करते हैं रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में। रविंद्रनाथ टैगोर ने जो है नेशनल एंथम लिखा है दो जगह का, एक तो इंडिया का, इंडिया का जनगणमन, और एक लिखा है आपका रविंद्रनाथ टैगोर ने हमारा सोना बांग्लो बांग्लादेश का, बांग्लादेश का नेशनल एंथम, ठीक है। इतनी। अब फिर आते हैं 1905 में के 1908 के बीच में एक चीज़ और स्टार्ट हुई, स्वदेशी मूवमेंट। स्वदेशी मूवमेंट, स्वदेशी मूवमेंट क्या था? स्वदेशी मूवमेंट, स्वदेशी मूवमेंट। इसमें क्या हुआ? बाइकआउट, बाइकआउट करना यानी कि बाइकआउट किया जाने लगा। बाइकआउट करना है अंग्रेजी की सारी चीज़ों को, इंडियन चीज़ों का यूज़ करना है, ठीक है। फिर 1906 में जो है मुस्लिम लीग की स्थापना हुई। 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई। मुस्लिम लीग की, मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई? ढाका में हुई। किस किस ने? आगा खां और नवाब सलीमुल्लाह, आगा खां और नवाब, नवाब सलीमुल्लाह, सलीमुल्लाह, ओके, और नवाब मोहसिन उल मुल्क, दो याद रखना, आगा खां और नवाब सलीमुल्लाह, ठीक है। 1906 में फॉर्मेशन हो जाता है मुस्लिम लीग का, ओके। 1906 में फॉर्मेशन हो जाता है मुस्लिम लीग का। 1906 में ही मुस्लिम लीग यानी कि दादा भाई नौरोजी प्रेसिडेंट बनते हैं किसके? मुस्लिम लीग, सॉरी आईएनसी के। तो ये डिमांड करते हैं स्वराज की। पहली बार स्वराज की मांग कब की गई? आईएनसी के सेशन में की गई। किसमें? कलकत्ता सेशन में 1906 में। किसने की? दादा भाई नौरोजी। ये भी याद रखना है, दादा भाई नौरोजी। सूरत स्प्लिट मैंने बता दिया। फिर आते हैं 1911 में। 1911 में ऐसा क्या हुआ? 1911 में क्या हुआ? अब हमने कहाँ पढ़ लिया? यहाँ तक पढ़ लिया था, ठीक है। अभी ये बात करेंगे 1911 पे चलते हैं। देखो 1911 में क्या हुआ? 1911 में दरबार बुलाया गया। 1911 में दरबार बुलाया गया। 1911 में दरबार बुलाया गया। 1911 में दरबार बुलाया, बुलाया गया। क्वीन एलिजाबेथ और जॉर्ज फिफ्थ आए इंडिया, ओके, वहाँ दिल्ली में वहाँ दरबार हुआ। इन्होंने क्या किया? इन्होंने बंगाल के पार्टीशन को कैंसिल कर दिया, बंगाल के पार्टीशन को कैंसिल कर दिया, ओके, और कैपिटल शिफ्ट कर दी कोलकाता से दिल्ली, कोलकाता से दिल्ली 1911 में। और किस साल अप्लाई हुई? उससे अगले साल बारह साल उन्नीस सौ बारह में उसे एस्टेब्लिश कर दिया, यानी कि उसे लागू कर दिया, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे कैसे कैसे क्या हुआ वो बात करते हैं। उससे पहले बीच में ये ऐसा क्यों हुआ, उससे पहले बीच में भी कुछ बातें हुई होंगी। देखो अब पहले बात करते हैं स्वराज की पहली बार मांग कब की गई? कलकत्ता सेशन, ये मैंने बता दिया आपको। एक पहल, एक ऐसा session, first village session, first village session कौन सा था? वो हुआ था 1936 में फैजपुर नियर जालौन। याद करना है, ऐसी आया क्वेश्चन, फर्स्ट विलेज सेशन कौन सा था? फैजपुर 1936 जालौन में, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन की किस सेशन में बात की गई? फर्स्ट टाइम बात की गई थी 1888 इलाहाबाद का सेशन हुआ था, और सेकंड बात हुई थी पूना सेशन 1931, पूना सेशन 1931 में बात हुई थी।
ठीक है। और कुछ ये बोर्ड्स बने थे, इन बोर्ड्स के बारे में बात कर लेते हैं। देखो Khadi board, all India Khadi boards कब बना था? 1923 में बना, दिल्ली सेशन में। याद करना है, all India board, all India Khadi board कब बना था? 1937 में। खादी, खादी मेड कंपलसरी कब बना था? गुवाहाटी 1926 में। All India youth Congress, all India youth Congress कब बनी थी? 1928 में, 1928 में। ओके, 1923 में एक चीज़ और होती है, 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना होती है। 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना होती है। उसके बीच में मैं कहानी बताने वाला हूँ। अभी 1917 की बात रह रही है और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की बात रह रही है और आपका खिलाफत मूवमेंट की बात रह रही है। इनके बारे में बात करूँगा, पहले इन चीज़ों को फैक्ट को बता दूँ। आईएनसी से रिलेटेड 1932 में कांग्रेस को इलीगल कर दिया गया। 1933 का सेशन, 1932 1933 को इलीगल बता दिया गया। और सोशलिज्म का पहली बार यूज़ कब हुआ? 1936 लखनऊ सेशन में पहली बार सोशलिज्म का यूज़ हुआ। कुछ उत्सव थे, उनके बारे में याद कर लेते हैं। एटीन, 1894 में गणपति महोत्सव बाल गंगाधर तिलक ने स्टार्ट किया। इन्हें लोकमान्य तिलक भी कहते थे। बाल गंगाधर तिलक जी ने गणपति महोत्सव की स्टार्ट किया। ओके, 1894 में दक्कन महोत्सव, दक्कन महोत्सव या फिर दक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना बीजी तिलक, बाल गंगाधर तिलक, गोपाल गणेश अगरकर ने पुणे में की। कहाँ की? पुणे में की, 1894 में। 1895 में क्या हुआ? शिवाजी ने महोत्सव, शिवाजी महोत्सव की स्थापना की, मतलब इसे एस, मत, करा, सॉरी, इसको एस्टेब्लिश किया, मतलब इसे, अ, इन्होंने सेलिब्रेट किया तिलक जी ने। कहाँ? रायगढ़ फोर्ट में किया। किसकी किसकी कवर पर? शिवाजी की कवर पर, या फिर ठीक है। अब आगे चलते हैं। उन्नीस सौ, उन्नीस सौ तीन में क्या हुआ? गांधी जी ने पब्लिश किया newspaper, first newspaper Indian Opinion South Africa में। इनके कुछ पब्लिकेशन से Indian Opinion, Young India, Navajivan और हरि, हरिजन, ये याद करना, ये आते हैं। एक experiment by truth, experiment with my truth इनकी ऑटोबायोग्राफी थी, ये भी याद रखना। 1907 में जो है अभिनव भारत सोसाइटी की स्थापना की विनायक, विनायक, विनायक दामोदर सावरकर ने, ओके, और गणेश सावरकर ने। इन्हें हम क्रिएटर ऑफ हिंदुत्व कहते हैं, क्रिएटर ऑफ हिंदुत्व भी कहते हैं, ओके। रविन्द्रनाथ टैगोर ने, रविन्द्रनाथ टैगोर ने जो है रक्षाबंधन डे बनाने की स्थापना की 16 अक्टूबर 1905, 16 अक्टूबर 1905। स्वदेशी, अ, स्लोगन भी स्वदेशी 1905 में स्टार्ट हुआ था, 1905 में स्वदेशी का, ओके, इन्होंने दिया था। वंदे मातरम वंदे मातरम किसने किसने दिया? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने। ओके, 1905 में कायरल सर्किल सर्कुलर आया था, बस आपको याद रखना है, सर्कल सर्कुलर आया था। ओके, कायरल सर्कुलर ये अंग्रेजों ने दिया था। 1906 में कलकत्ता में मैंने बता दिया स्वराज स्वराज की बात की थी। इनकी दादा भाई नौरोजी को बुकों के नाम आते हैं। Poverty and British rule in India, poverty and British rule in India, drain of wealth की बात करते हैं इसमें। The wants and the means of India London में लिखी थी eighteen ninety eighteen seventy six में। कंडीशन ऑफ इंडिया मद्रास 1882 में, 1902 में लिखी थी poverty and British rule in India. अब बात करते हैं 1906 ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना मैंने बता दी, ये सारे बता दिए। ढाका में हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ बनाया गया? हेडक्वार्टर बनाया गया था लखनऊ में। लखनऊ में फर्स्ट प्रेसिडेंट पूछता है, फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के? तो आगा खां थर्ड थे। ओके, जिन्हें सुल्तान मोहम्मद शाह भी कहते हैं। फिर एक मुजफ्फरपुर कांड हुआ, बॉम्ब कांड हुआ था, जिसमें खुदीराम बोस को फांसी दे दी गई 1908 में। मुजफ्फरपुर बॉम्ब कांड कब हुआ? उन्नीस सौ उन्नीस सौ आठ में हुआ, 1908 में हुआ। ओके, अब देखो इनका पार्टिसिपेंट बढ़ गया। तो अब देखो सत्येंद्र नाथ सिन्हा पहले वायसराय बने थे एग्जीक्यूटिव काउंसिल में पार्ट लेने वाले, सत्येंद्र नाथ सिन्हा, सत्येंद्र नाथ सिन्हा। ओके, लॉ मेंबर बने थे। आता है लॉ मेंबर सबसे पहले कौन बने थे। अब इतनी बात होगी। अब मैंने 1911 बता दिया। 1911 में आपको 1911 की बात हो गई। अब बात करते हैं 1913। 1913 की बात करते हैं। 1913 में क्या? 1913 में गदर पार्टी की स्थापना हुई सैन फ्रांसिस्को यूएसए में। ओके, इसके फाउंडर थे लाला हरदयाल, करतार सिंह, अब्दुल हाफिज, बरकतुल्ला, सोहन सिंह और लिख लेना सोहन सिंह भकना। ठीक है, अब 1914 में क्या बात करते हैं, कोमाटोगारा शिप इंसिडेंट पूछ लेता है। कोमाटो कोमाटो मारो क्या था? एक शिप इंसिडेंट है 1914 में हुई थी। बाबा गुरदेव सिंह और इतने पैसेंजर आपके कनाडा में जा रहे थे, उन्हें रोक दिया गया था सी, उस सी में, यानी कि शिप में ही, उन्हें अलाउड नहीं कर रहे थे। ठीक है, तो उसके बाद में आता डिफेंस एक्ट 1914। डिफेंस एक्ट 1914, गांधी जी 1915 में आ जाते हैं इंडिया। तो उस दिन नौ, नौ जनवरी 1915 को गांधी जी आते हैं इंडिया में। तो उस दिन हम क्या बनाते हैं? हम बनाते हैं प्रवासी, प्रवासी भारतीय दिवस। ओके, ठीक है, N N R I D, national residence of India. ठीक है, इस तरह से था। और इन्हें called prince among the patriots in 1947, इन्हें कहा गया प्रिंस अमंग दी पैट्रियट्स, यानी कि तोतों के बीच में राजा। 1912 इनकी ऑटोबायोग्राफी मैंने बता दी, माई माई एक्सपेरिमेंट ट्रूथ, इसी को गुजराती लैंग्वेज में कहते थे सत्य नारा पारागो। ओके, फर्स्ट फ्रेंच नोबल था इनका, इन्होंने रोमन पोलैंड फ्रेंच नोवेलिस्ट थे जिन्होंने लिखा था इसको, ठीक है, इसको लिखा था। ओके, जब कब इन्होंने एक्सपेरिमेंट तो कब लिखी थी? जब जेल में थे, 1869 से 1921 के बीच में पूरे इनके एरे, एरे के बारे में डिस्क्राइब करती है ये बुक। ओके, और इसे ट्रांसलेट किया था इंग्लिश में महादेव देसाई ने, महादेव देसाई ने। इनके मैं गुरु, गुरु कौन थे? गुरु कह सकते हैं, गुरु मान लो, गो, गोखले, सॉरी खान अब्दुल गफ्फार खान इनके मेंटर थे, खान अब्दुल गफ्फार खान इनके मेंटर थे। ओके, अब बात करते हैं 1916। 1916 में लखनऊ सेशन होता है। 1916 में पहले बात करते हैं लखनऊ सेशन। लखनऊ सेशन देखो सब चीज़ बट गई थी, यानी कि दोनों चीज़ बट गई थी, यानी कि मॉडर्निस्ट एक्सट्रीमिस्ट और ये ऑल इंडिया मुस्लिम लीग बन गई थी 1906 में। फिर क्या होता है उन्नीस सौ उन्नीस सौ सोलह में लखनऊ पैक्ट होता है साइन। इसमें क्या होता है, अगेन आईएनसी जो डिवाइड हुई थी वो और मुस्लिम लीग दोनों एक साथ हो जाते हैं, यानी कि सारे एक्सट्रीमिस्ट मॉडर्निस्ट एक साथ हो जाते हैं। इसमें पूछता है प्रेसिडेंट को था ए एम मजुमदार, उस टाइम प्रेसिडेंट थे ए सी मजुमदार, ठीक है, याद रखना ए सी मजुमदार। 1916 में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना होती है, कौन करता है? मदन मोहन मालवीय, जो कि 20 साल तक चांसलर रहते हैं। Home rule league, home rule league की स्थापना किसने की थी? इसी साल बाल गंगाधर तिलक ने पुणे में की थी, एनी बेसेंट ने मद्रास में की थी, एनी बेसेंट ने बाद में की थी, बाल गंगाधर तिलक पहले की थी। ब्रांचेज किसकी ज़्यादा थी? ब्रांचेज एनी बेसेंट की ज़्यादा थी। ओके, अब बात करते हैं 1916। 1916 में महात्मा गांधी जी ने क्या किया? आ, साबरमती आश्रम की नींव रखी, साबरमती आश्रम की नींव, नींव रखी। ओके, 1916 में, 1916 में। और अब एक दो तीन एक्ट आए थे, उन एक्ट के बारे में याद बात करते हैं। एक्ट क्या क्या थे? एक एक्ट था आपका 1909, Monte Merlo reform, Monte Merlo reform था 1909। मोंटे मिर्लो रिफॉर्म आता है 1909 में। मोंटे मोर्ले एक्ट कह सकते हैं, रिफॉर्म कह सकते हैं, 1909 में आता है। और इसका नाम ऐसे क्यों पड़ा? क्योंकि उस टाइम मोंटे, मोंटे करके ही हमारे जो थे मोंटे मिर्लो ही उस टाइम वायसराय थे, viceroy of, viceroy of India, viceroy of India थे मोंटे मिर्लो, ठीक है, ओके। और इसके बाद क्या होता है? इसके बाद आता है हमारा अगस्त डिक्लेरेशन उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सत्रह में, उन्नीस सौ सत्रह में। देखो यहाँ 1909 में सेपरेट इलेक्टोरेट की बात की गई थी, सेपरेट इलेक्टोरेट की बात की गई थी, जिसे जिनमें इन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट की बात देने की, की थी किसे? मुस्लिम्स को। ओके, अब वही बात आगे चलती है, चलती रहती है, चलती रहती है। उसके बाद में अब चलते हैं 1906 हो गया आपका, अब 1917 में मोंटे, मोंटेग्यू डिक्लेरेशन आता है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, अपनी पावर्स को इंडियंस पीपल्स में ट्रांसफ़र करती है ग्रेजुअली, कहती है हम ट्रांसफ़र कर देंगे धीरे धीरे, अब सारी पावर हम गवर्नमेंट इंडियंस को दे देंगे। तो मॉडरेट्स ने क्या कहा इसे, Magna Carta of India, Magna Carta of India कहा इसको। और तिलक ने कहा morning without sun, morning without sun यानी कि बिना सूरज की सुबह कहा तिलक जी ने, गो तिलक जी ने, बाल गंगाधर तिलक जी ने। ओके, अब आते हैं 1909। देखो 1909 में बहुत चीज़ हुई। सबसे पहले बात करेंगे उन्नीस सौ में नौ में रॉयल एक्ट्स के बारे में, रॉयल एक्ट्स के बारे में। रॉयल एक्ट आता है, रॉयल एक्ट्स क्या था, रॉयल एक्ट्स पूरी बात करेंगे रॉयल एक्ट्स के बारे में। रॉयल एक्ट 1919 में, 1919 में रॉयल एक्ट आता है। इसमें जो है, अ, क्या किया गया इस एक्ट्स में कि कोई भी किसी पर्सन को भी बिना, बिना किसी पूछताछ के उठा लेंगे। अगर वे कुछ भी, अ, अहिंसक काम करते हैं या फिर पकड़े जाते हैं, उन्हें बिना दलील बिना वकील के जेल में डाल दिया जाएगा, 2 साल की जेल में डाल दिया जाएगा। ओके, 2 साल की जेल में, ठीक है। इसी तरह से आगे चलता, चलता रहा, ये चीज़ चलती रही। उसके बाद में जो है तेरह अप्रैल, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस बैसाखी का दिन था। लोग इकट्ठा होते हैं कहाँ, अमृतसर में, अमृतसर में, जिससे जलियांवाला कांड होता है, यहाँ पर जलियांवाला हत्याकांड होता है। अमृतसर में लोग इकट्ठा होते हैं। ओके, तो वहाँ जो है इनका मेन मोटिव था जो प्रोटेस्ट करना था, प्रोटेस्ट करना था, यानी कि जी-, दो लीडर कनेक्ट, दो लीडर को इन्होंने वो कर लिया था, सैफुद्दीन अरेस्ट किया था, सैफुद्दीन और सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल को इन्हें इन्होंने अरेस्ट कर लिया था। इन्हें छुटाने के लिए इन्होंने एक मीटिंग की थी इंडियंस ने। तो यहाँ जो है एक जनरल ओडायर करके था, general O'Dwyer, general O'Dwyer, general O'Dwyer, ये क्या करता है, ये गेट बंद करके, एक ही गेट था एंट्री गेट, उसे बंद करके फायरिंग करवा देता है। यहाँ पर जो है इंडियंस के न्यूज़पेपर में जब बात हुई तो उसमें कहा 1000 पीपल्स से ज़्यादा मरे थे। इन्होंने जो है 300 अप्रोक्स पीपल बता के, यानी कि इतने लोग मरे हैं, ठीक है। मतलब देखो तुम उस टाइम ऑन द स्पॉट इतने लोग मर गए हो तो कितनी दर्दनाक घटना होगी। अगर आपके सामने दो बंदे मर जाएं तो आपकी हालत ख़राब हो जाती है, ठीक है। फिर आता है 1919 में, 1920 से 1922 तक खिलाफत मूवमेंट कर चलता है। 1922 तक खिलाफत मूवमेंट चलता है। खिलाफत मूवमेंट क्या था, जो खलीफा, खलीफा की जो एक पोस्ट थी तुर्की में, उसे एबोलिश कर दिया था। तो मुस्लिम जो है भड़क जाते हैं, खलीफा मूवमेंट स्टार्ट कर देते हैं 1920 में, ठीक है। और उन्नीस सौ, उन्नीस सौ उन्नीस में एक चीज़ और हुई थी, रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपने नाइटहुड का जो, अ, उपाधि थी वो वापस कर दी थी जलियांवाला कांड के बाद, ओके, नाइटहुड की उपाधि जो मिली थी इनको, ओके। देखो इन्हें नोबेल प्राइज़ मिला था 1913 में, नोबेल, नोबेल लिटरेचर में मिला था, ओके। पहले फर्स्ट यूरोपियन पर्सन थे जिन्हें नोबेल लिटरेचर प्राइज़ मिला था 1913 में गीतांजलि के लिए, गीतांजलि के लिए, ठीक है। 1915 में इन्हें नाइटहुड की उपाधि मिली थी 1915 में। 1919 में नाइटहुड की उपाधि को त्याग देते हैं क्योंकि उस टाइम जलियांवाला कांड हो जाता है तो उससे चल के त्याग देते हैं। और महात्मा गांधी भी अपनी, अपनी उपाधि को त्याग देते हैं। महात्मा गांधी को कौन सी उपाधि मिली थी? महात्मा गांधी को, महात्मा गांधी को, चलो आप इसे कमेंट बॉक्स में बनाना किस, किस क्या उपाधि मिली थी महात्मा गांधी को, ठीक है, ओके। फिर 1922 में, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ बाईस बता दिया भाई, तो अब 1920 में नॉन कोऑपरेशन, इसके साथ ही खिलाफत मूवमेंट के साथ ही नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्टार्ट होता है, जिसे गांधी जी स्टार्ट करते हैं। ये फर्स्ट मास मूवमेंट था गांधी जी का, पहला मास मूवमेंट था गांधी जी का, ओके। गांधी जी ने इससे पहले भी मूवमेंट किए थे 1917, 1918 में दो मूवमेंट, 1918 में पहला था, पहला था आपका, पहला मूवमेंट था आपका, ये किया था गांधी जी ने, रुको एक मिनट, गांधी जी ने किया था 1917 में लॉन्च किया था इन्होंने बिहार में, चंपारण इन बिहार, चंपारण, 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 चंपारण इन बिहार में इन्होंने स्टार्ट किया था इंडिगो प्लांटे, प्लांटेशन के खिलाफ, यानी कि राजकुमार शुक्ला जी ने इन्हें इनवाइट किया था यहाँ आने के लिए, चंपारण में बिहार में, ठीक है, ओके, चंपारण बिहार में। और 1918 में इन्होंने क्या किया, 1918 में इन्होंने, उन्नीस सौ अट्ठारह, उन्नीस सौ अट्ठारह में खेड़ा डिस्ट्रिक्ट और फिर अहमदाबाद, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक, खेड़ा डिस्ट्रिक्ट और अहमदाबाद, पहले खेड़ा फिर अहमदाबाद, ठीक है, ये चीज़ें इन्होंने की। ट्रेड यूनियन जो थी, ट्रेड यूनियन बनी थी 1918 में, ओके, 1918 में नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट आ गया, ओके। पहली, पहली मीटिंग कब हुई थी ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की? एक चीज़ याद रखना, ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की पहली मीटिंग कब हुई थी? तो याद रखना 1920 में हुई थी ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की पहली मीटिंग, ठीक है। अब हम चलते हैं 1920, 1920 से 1922 क्या हो गया था उस time? Non cooperation movement start कर दिया गांधी जी ने, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट किया। और इस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में एक स्पेशल सेशन हुआ था नागपुर में 1920 में, ये भी याद रखना, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट 1920 में, ठीक है। अब 1922 में ही एक कांड हो जाता है, क्या कांड हो जाता है, क्या कांड हो जाता है बताओ, क्या कांड हो जाता है 1922 में? 1922 में क्यों है एक कांड होता है आ, आपका 1922 में एक कांड होता है, ट्रेन रॉबरी नहीं सॉरी चोरा चोरी कांड होता है, चोरा चोरी कांड सॉरी चोरा चोरी कांड होता है, चोरा चोरी कांड गोरखपुर में 1922 में 1922 में 5 फरवरी 1922 आई थिंक 5 फरवरी 1922 में इसमें जो है बारह तेरह पुलिस वालों को जला दिया जाता है चौकी में, ओके। इससे परेशान हो, यानी कि इससे दुख, इसे दुख मानकर, यानी कि इससे परेशान होकर गांधी जी अपने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को बंद कर देते हैं। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को बंद कर दिया गया और ये जेल चले गए एक दो साल के लिए, ओके। तो इन्होंने जो हो गए रेस्ट पर हो गए, यानी कि अब ये कुछ नहीं करेंगे। अगर उस टाइम ही गांधी जी, लोगों का मानना है उस टाइम ही गांधी जी इससे लीड, इसे नहीं एबोलिश करते इस सत्याग्रह यानी कि इस रिवोल्ट को कह सकते हैं मूवमेंट को, तो उसी टाइम हमारा देश आज़ाद हो जाता। फिर 1923 में क्या होता है, 1923 में बनती है स्वराज पार्टी। स्वराज पार्टी की स्थापना होती है 1923 में। कौन कौन करते हैं 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना? मोतीलाल नेहरू और मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू और C R Das, C R Das, C R Das जो सुभाष चंद्र जो सुभाष चंद्र बोस जी के पॉलिटिकल गुरु हैं। इसी तरह से खान अब्दुल गफ्फार खान किसके पॉलिटिकल गुरु हैं? महात्मा गांधी जी के, ओके। फिर 1924 में जो है एक पार्टी बनती है CPI, CPI communist party of India. CPI कहाँ बनती है? कानपुर में बनती है 1925 में। CPI communist party of India 1925। फिर होती है ट्रेन रॉबरी उन्नीस सौ, सॉरी वो हुई थी 1924 और 1925 में होती है ट्रेन रॉबरी। काकोरी में ट्रेन रॉबरी होती है, हथियार जा रहे होते हैं, हथियारों को लूट लेते हैं, ट्रेन रॉबरी कहते हैं। अब इसे जो है यूपी में ट्रेन रॉबरी नहीं कहते, इसको कहते हैं train action, Kakori train action बोला जाता है इसके, काकोरी ट्रेन एक्शन, ओके। अब उससे आगे चलते हैं। इससे आगे चलने से पहले हम बात करते हैं किस चीज़ की, कुछ जैसे 1923 हो गया आपका, 1925, 1926 भी हो गया, 1925 हो गया। अब आते हैं 1927। 1927 में क्या होता है, साइमन कमीशन बनाया जाता है। 1928 में इंडिया आता है, 1928 में इंडिया आता है, इंडिया आता है। इसमें जो है सात में सात, सात आई थिंक सात मेंबर होते हैं। सातों के साथ जो है क्या होते हैं, बाहर के होते हैं। कहाँ के? ब्रिटिश, ब्रिटिश होते हैं। और वे प्रॉब्लम सॉल्व किस किसकी आते हैं? हाँ, जो प्रॉब्लम 1919 में, सॉरी 1919 में एक चीज़ रह गई थी। 1919 में एक एक्ट आता है, कौन सा, उसके बारे में बात करते हैं, मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड। मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड 1919 में एक रिफॉर्म आता है। इसमें डायरेक्ट को इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है, यानी कि डबल गवर्नमेंट। अब ये डबल गवर्नमेंट क्या होती है इसके बारे में जान लेते हैं। इसके बारे में जानने से पहले आप डबल गवर्नमेंट 1909 में सेपरेट इलेक्टोरेट, इन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट की तो बात कर ही दी थी इसमें। इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक चीज़ और कर दी कि जैसे अगर डायरकी का मतलब था दूरी, दोहरे शासन, यानी कि दोहरा शासन मतलब जो थे, इन्होंने क्या किया, प्रोविंस में जो है, प्रोविंस में प्रोविंस में अलग और स्टेट में अलग, दोनों में अलग अलग गवर्नमेंट, यानी कि आ, कह सकते हैं, कैसे समझाएं आपको, ओके सुनो, डायरकी इंट्रोड्यूस कर दी इन्होंने चेम्सफोर्ड ने। हम्म, कैसे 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 कैसे, ओके ओके, देखो बाद में चल के 1935 में इसे एबोलिश कर दिया जाएगा, एबोलिश कर दिया, यानी कि सेंटर के पास पावर, सेंटर की पावर को सेंटर के पास अलग पावर और इनके पास सारी पावर थी, यानी कि अंग्रेजों के पास थी इसमें, ऐसा याद रखना, डबल डबल गवर्नमेंट में सारी पावर अंग्रेजों के पास थी। 1920 में तिलक जी का देहांत हो जाता है, तिलक जी का देहांत हो जाता है 1920 में। ओके, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट मैंने बता दिया, एक, एक अगस्त 1920 को हुआ था। इसमें क्या हुआ था ये बताया मैंने, फॉरेन ऑफ बाइकआउट्स करना था, यानी फॉरेन गुड्स को बैठ कर सरेंडर ऑफ टाइटल, जितने भी तुम्हें टाइटल मिले उन्हें सबको अब यानी कि विकसित कर दो, यानी कि जितने टाइटल मिले तो उन्हें चेंज कर दो। रिजाइन ऑफ आर्मी, आर्मी से रिजाइन कर दो जितनी भी आर्मी में पार्टिसिपेट करते थे। ओके, 1921 में जो है चार्ल्स प्रिंस चार्ल्स इंडिया आए 1921 में, पूछा जाता है 1921 कब प्रिंस चार्ल्स इंडिया में आए थे, 1921 में। और देखो 1924 में मैंने सब चीज़ बता दी जो जो हुई थी 1925 तक। अब बात करते हैं 1924 में एक चीज़ हुई थी, सी आर दास को देशबंधु बोलते हैं, ये भी याद रखना। 1924 में एक चीज़ हुई थी एच आर ए की, यानी कि हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की फाउंडेशन हुआ था। आराम प्रसाद बिस्मिल ने और सचेंद्रनाथ सयाल ने और अशफाकुल्ला खान ने और चंद्रशेखर आज़ाद ने, इन्होंने इसका फाउंडेशन किया 1924 में, जो कि बाद में काकोरी ट्रेन कांड जो हुआ था 1925 में, वही इसने ही किया था। ठीक है, ओके, काकोरी कंस्पिरेसी 1925 में हुई थी, 9 अगस्त 1925, जिसमें जो है राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खान और रोशन सिंह और राजेंद्र लहरी, इन्हें फांसी की सजा हुई चारों को। रोशन सिंह को नहीं हुई थी, तीनों को हुई थी, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खान और रंजीत सिंह। ठीक है, 1925 में आर एस एस, जिसे हम इस टाइम आर एस एस बोलते हैं, आर एस एस की स्थापना हुई 1925, राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ, के बी हेडगेवार, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? महाराष्ट्र नागपुर में। ओके, उन्नीस सौ पच, उन्नीस सौ छब्बीस नौजवान सभा, नौजवान भारत सभा भगत सिंह ने स्टार्ट की। उन उन्नीस इकतीस, इकतीस, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को जो है फ्लैग लहराया गया, ट्राई कलर फ्लैग लहराया गया। ठीक है, अब बात करते हैं उन्नीस सौ, ये तो बात होगी 1928। अब कुछ रिपोर्ट्स आई थी 1928 में, नेहरू रिपोर्ट्स। देखो साइमन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट दी, वो यहाँ कुछ आया था अपनी बात बताने के लिए कि यानी कि Representation of government into into in India, यानी कि गवर्नमेंट कैसी होगी, जो 1919 में चेम्सफोर्ड एक्ट बना था, चेम्सफोर्ड एक्ट बना था, उसके बारे में बताने आया था कि ऐसे ऐसे करेंगे तो हाँ इंडियंस जो है मना कर देते हैं, यानी कि डोमिनेंस स्टेटस की बात कर देते हैं, आपको हम डोमिनेंस स्टेटस दे देंगे। बट जब हमने स्वराज की बात कर दी, अब हमें डोमिनेंस स्टेटस क्यों चाहिए? तो 1928 में मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट्स बनाते हैं, उसे कहते हैं नेहरू रिपोर्ट्स। नेहरू रिपोर्ट्स इन्होंने जो है जितनी भी सारी अपनी मांग थी वे एक जगह इकट्ठा इकट्ठा करके, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म जो उसने दी थे साइमन कमीशन ने, उससे उससे अलग इन्होंने अपने रिपोर्ट देते हैं, जारी करते हैं। इस रिपोर्ट्स को ये मना कर देते हैं, ठीक है, ओके। फिर होता है लाहौर सेशन उन्नीस सौ उनतीस में, इसमें बात होती है पूर्ण स्वराज की, ना तो हमें अब स्वराज चाहिए, ना हमें बाइकआउट करना है, ना हमें डोमिनेंस चाहिए, अब हमें चाहिए पूर्ण स्वराज। पूर्ण स्वराज की बात हुई थी उन्नीस सौ उनतीस लाहौर सेशन। इसे प्रेसिडाइट किसने किया था? मोतीलाल, जवाहरलाल नेहरू ने किया था, जवाहरलाल नेहरू ने किया था। और गांधी जी जो है फिर दोबारा से पॉलिटिकल्स में एक्टिवेट हो जाते हैं। गांधी जी आराम से शांत रहे इतने साल तक, फिर उन्नीस सौ उनतीस में फिर एक्टिवेट हो जाते हैं, ठीक है। फिर उसी इसमें एक चीज़ पूछी जाती है, फर्स्ट इंडिपेंडेंट डे हमारा 26 जनवरी 1930 को फिक्स कर दिया गया था कि 26 जनवरी को हम क्या बनाएंगे, इंडिपेंडेंस डे बनाएंगे, ओके। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस से कह दिया गया हम पहला इंडिपेंडेंस डे बनाया गया कि 26 जनवरी को हम बनाएंगे, बट इंडिपेंडेंस डे जो पाँच, ओ सॉरी पंद्रह अगस्त को बनाया जाता है, ठीक है। और फिर इसके बाद में जब गांधी जी एक्टिवेट हो गए, अब गांधी जी कुछ ना कुछ करेंगे, गांधी जी क्या करेंगे अब उनके बारे में देखते हैं, गांधी जी क्या करने वाले हैं। अब गांधी जी क्या करते हैं, गांधी जी करते क्या हैं, गांधी जी करते हैं सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट, सेवन सविनय अवज्ञा आंदोलन, ओके। 12 मार्च को स्टार्ट होता है 1930 में और 6 अप्रैल, वो 12 अप्रैल को ख़त्म हो जाता है। 78 लोग इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। साबरमती आश्रम से, साबरमती आश्रम से, साबरमती आश्रम से, साबरमती आश्रम से डांडी, इसे हम साल्ट ब्रेक लो भी कहते हैं। साल्ट, साल्ट, सो, साल्ट में कौन सा कंपाउंड होता है? एन ए सी एल होता है, सोडियम क्लोराइड होता है। ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ है, ये सारे क्वेश्चन पूछे हुए हैं। कितने किलोमीटर की यात्रा तैयार की, यात्रा की थी इन्होंने? तीन सौ पिचहत्तर किलोमीटर। और कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया था? 78 लोगों ने शुरू में, बाद में बढ़ते जाते हैं, ओके। फिर जब ये बात हो जाती है तो क्या होता है, इन्हें जो है कैप्चर कर लिया जाता है, ओके। फिर इंडिविजुअल सिविल डिसोबीडिएंट स्टार्ट होता है आगे चल के, वो मैं बात करूंगा बाद में। अब 1930 में पहली फर्स्ट रोड, रोड फर्स्ट राउंड टेबल होती है, फर्स्ट राउंड टेबल 1930 में, 1930 में पहली राउंड टेबल होती है, उसमें जो है चौहत्तर लोग पार्टिसिपेट करते हैं इंडिया से, बट आईएनसी नॉट पार्टिसिपेट, ना कि महात्मा गांधी ने ना आईएनसी ने पार्टिसिपेट किया। एक ही मीटिंग थी जिसमें आईएनसी और महात्मा गांधी जी ने पार्टिसिपेट किया, वो थी कौन सी, सेकेंड मीटिंग, जो कि 1931 में हुई थी। 1931 में दूसरी मीटिंग हुई, कहाँ हुई थी, लंदन में हो रही थी, सारी मीटिंग लंदन में हो रही थी, यूके लंदन में। और उस टाइम मैकडोनाल्ड जो थे, मैकडोनाल्ड जो थे उस टाइम कौन थे, वहाँ के पीएम थे, पीएम कह सकते हैं, ठीक है। वहाँ के प्रेसिडेंट कौन थे, सॉरी प्रेसिडेंट का पीएम प्राइम मिनिस्टर कौन थे, मैकडोनाल्ड थे, ठीक है। इसके बाद में जो सारों में पार्टिसिपेट किया, ठीक है, सबने पार्टिसिपेट किया, पर गांधी जी ने पार्टिसिपेट नहीं किया, सेकंड में किया क्योंकि उनकी बात मानी नहीं गई। उन्होंने कहा था, उन्होंने मांगा था 1931 में एक गांधी इरविन पैक्ट हुआ था, उन्होंने कहा था हमारे जो भी फंडामेंटल राइट्स वॉलेट्स हुए हैं उन्हें, उन्हें सुधारा जाए, जैसे कि जो जितने भी लोग कैप्चर किए हैं आपने सिविल डिसोबीडियंट उन्हें छोड़ा जाए, ओके। और भगत सिंह सुखदेव को भी छोड़ा जाए, जिन्हें तेईस, तेईस मार्च उन्नीस सौ उनतीस में उन्हें फांसी हो गई थी, उन उन्नीस सौ इकतीस में फांसी हो गई थी, जब उन्होंने किंग्स फोर्ड्स को, किंग्स फोर्ड्स को मार के हत्या कर दी थी, किंग्स फोर्ड्स की मार के हत्या कर दी थी, तो उन्हें फांसी की सज़ा सुना दी गई थी। राज, राजगुरु सुखदेव और राजगुरु सुखदेव और भगत सिंह को फांसी की सज़ा होती है, ठीक है, फांसी की सज़ा होती है, वे वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं, ठीक है, ओके। अब चलते हैं, गांधी जी ने इसकी भी बात की थी, बट ऐसा ये मानते नहीं है, तो गांधी जी सारी मीटिंग में नहीं जाते हैं। फिर होता है Poona pact, Poona pact, Poona pact, Poona pact में क्या होता है, जो मैकडोनाल्ड होता है वो जो है कम्युनल अवार्ड देता है। कम्युनल अवार्ड, कम्युनल अवार्ड में क्या होता है, ये कहता है हम सबको अलग-अलग, एंग्लो इंडियंस को अलग राइट देंगे, क्रिश्चियन को अलग देंगे, वुमेन बैकवर्ड क्लासेस को अलग देंगे, सबको अलग-अलग डिवाइड करना चाहता है, ठीक है। गांधी जी जो कहते हैं, गांधी जी इस, इस प्रपोजल पर एकदम से रिएक्ट करते हैं और क्या कहते हैं, ये हमारे जो है इंटीग्रल पार्ट ऑफ सोसाइटी है डिप्रेस क्लासेस, ठीक है। अब भीमराव अंबेडकर जी, भीमराव अंबेडकर जी कहते हैं कि हरिजन गॉड कहने से हमें इक्वलिटी नहीं मिलेगी, क्योंकि हम डिप्रेस्ड में हैं तो हमें इक्वलिटी चाहिए, हमें अपने राइट्स चाहिए, ठीक है। भीमराव अंबेडकर ये ऐसे पर्सन थे जिन्होंने तीनों, तीनों मीटिंग में पार्टिसिपेट किया था, ओके। इतना नहीं बोलते किसी लीडर के बारे में, ठीक है, आगे चलते हैं, ठीक है। अब 1931 की बात हो गई और गांधी जी ने सस्पेंड कर दिया सिविल डिसोबीडियंट मूवमेंट, क्योंकि उनके कहने पे एग्री हो गए थे सेकंड पार्टिसिपेट करने के लिए, ठीक है। और तुम्हारा गांधी नेहरू पैक्ट हो गया था 1932 में, कम्युनल इलेक्टोरेट यानी कि सेपरेट इलेक्टोरेट की बात हो गई थी, और जो है माइनॉरिटी को वेटेज देने की बात हो गई थी, ठीक है। 1932 में जो होता है सेकेंड राउंड कॉन्फ्रेंस के बारे में मैंने बता दिया, 46% ने पार्टिसिपेट किया था। आउटकम कुछ नहीं आता है, नो आउटकम, नो आउटकम नहीं आता है कुछ भी। हरिजन पत्रिका 1933 में गांधी जी लिखते हैं। रहमत अली खान जो है पाकिस्तान की, पाकिस्तान का वर्ड को इंट्रोड्यूस करते हैं, रहमत अली खान, रहमत अली खान। 1924 में हरिजन सेवा सेवक संघ की स्थापना होती है, ठीक है। अब आता है government of India act. Government of India 1935 में आता है, ये एस्टेब्लिश करता है आरबीआई को, फेडरल कोर्ट्स को, पी पीएससी यानी पब्लिक सर्विस कमीशन को और फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन को। यही हमारा जो है मेन पार्ट है जो कॉन्स्टिट्यूशन को बनने में हेल्प करता है 1935 act, government of India act. देखो अब इसमें क्या होता है, डायरकी को एबलिश कर दिया गया, डायरकी को एबलिश कर दिया गया था इसमें, ठीक है, बस ये याद रखना, ओके। अब 1937 में इलेक्शन होते हैं, फर्स्ट एवर इलेक्शन होते हैं, Ghulam Bharat, first ever election Ghulam Bharat में जो पहले इलेक्शन होते हैं, नेहरू जी पीएम बनते हैं, ठीक है, सॉरी नेहरू जी के, इंडिया नेहरू जी के वो बनते हैं। सेल्फ, सेल्फ मूवमेंट स्टार्ट होते हैं ग्यारह प्रोविंस में, सेल्फ, सेल्फ रूल मूवमेंट स्टार्ट होते हैं। और फिर उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस से वर्ल्ड वार टू की चलता है। और डिमांड फॉर पाकिस्तान कौन करता है, मोहम्मद अली जिन्ना करते हैं 1940 में। 1940 में डिमांड करते हैं कि हमें पाकिस्तान चाहिए, कौन, मोहम्मद अली जिन्ना। फिर पाकिस्तान की डिमांड किसने प्रिपेयर की थी, कैजुल उल जुमान ने, ठीक है। ये इतना क्वेश्चन नहीं आता, बस याद रखना मोहम्मद जिन्ना ने। फिर आते हैं इससे बाद में थर्ड राउंड कॉन्फ्रेंस, कॉन्फ्रेंस हो गई और second world war. Second world war में क्या होता है, देखो इरविन था। अब जब 1992 19 लिंथिंग लिन लिंथिंगो लिंथिंग लिन थिंगो, ठीक है, ये वायसराय था किसका, किसका वायसराय था, वायसराय ऑफ इंडिया था, ठीक है, वायसराय। तो ये कहते हैं हम आपको डोमिनेंस कौन से ऑफर, एक अगस्त ऑफर आता है 1940 में, 1940 में, 1940 में अगस्त ऑफर आता है, 1940 में अगस्त ऑफर आता है, अगस्त ऑफर आता है 1940 में। ये कहते हैं हम आपको डोमिनेंस स्टेचर फ्यूचर में दे देंगे, ठीक है। बाहर के बाद में यानी कि जो युद्ध चल रहा है 1940 वर्ल्ड वार चल रहा है, उसके बाद में हम आपको कॉन्स्टिट्यूशन बनाने की अनुमति दे देंगे और हाँ हम governor general ex governor general council को आपका रिप्रेजेंटेशन बढ़ा देंगे, ठीक है। वार में आपका एस्टिलेंस चाहिए, यानी वार में आपको एक एडवाइजरी काउंसिल की रिपोर्ट देंगे, बट जो है इसे पोस्ट डेटेड चेक कहा किसने, आपका महात्मा गांधी जी ने, ठीक है। फिर आता है क्रिप्स, क्रिप्स मिशन, क्रिप्स मिशन आता है 1942 में, क्रिप्स मिशन आता है 1942 में। ये कहते हैं दैट अगर आपको इंडिया वाज पॉसिबल।
इसमें बात करते हैं कि आप जो है इस, इसे भी रिफ्यूज़, बस याद है 1942 में इसे भी रिफ्यूज़ कर दिया जाता है। फिर आता है quit India movement, Gandhi ji quit India movement 8 अगस्त 1942 में स्टार्ट कर देते हैं। इसमें क्या होता है, अब कह देते हैं जो करना है करो। अब ये कहते हैं जो करना है करो, अब सब तुम्हारे हाथ में है, ठीक है। बॉम्बे से स्टार्ट करते हैं इसको भी, ओके, ठीक है। फिर ये, ये इसे लीडरलेस मूवमेंट कहते हैं, इसको भी लीडरलेस मूवमेंट कहते हैं, ठीक है। इन्होंने कहा था, गांधी जी कहते हैं अब डू और डाई, करो या मरो, यानी कि अब करो मरने की बात कर देते हैं गांधी जी, ठीक है। कम्युनिस्ट पार्टी इसमें पार्टिसिपेट नहीं करती है और सी आर राजगोपालाचारी भी इसमें पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, ओके। एक मोहम्मद इकबाल ने जो है फर्स्ट टाइम जो है फ्रंटर 1930 में बात की थी, फ्रंटर प्रोविंस सिंध और बलूचिस्तान और कश्मीर की, इसमें 1930 में मोहम्मद इकबाल ने, ठीक है। एंड अब चलते हैं शिमला, अब फिर आता है राजगोपाली फॉर्मूला, ठीक है। लॉयर थे, ये कहते हैं last governor general of India और कूपर ऑफ my conscience, इनकी बुक्स थी, ये याद रखना बस, ओके। 1940 ये लास्ट गवर्नर जनरल थे और इंडिया के, नहीं सॉरी, मतलब ये इनकी बुक्स के नाम से। फिर आता है वेवल प्लान 1945, फिर आता है कैबिनेट मिशन 1946। यही हमारा उत्तरदायित्व होता है कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली बनने के लिए। 24 मार्च 1946 दिल्ली में, ओके। पीएम, पीएम थे उस time Clement Attlee, Clement Attlee, Pethick Lawrence, Stafford Cripps और एवी अलेक्जेंडर जो थे इसके मेंबर थे, ओके। पैथिक लॉरेंस सेक्रेटरी थे इसके, ठीक है, हेड मतलब कह सकते हैं। इन्होंने कहा कि हम कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे, कॉन्स्टिट्यूशन फॉर्मुलेट करेंगे, बॉडी फॉर्मुलेट करेंगे, बट इन्होंने कहा हम फेल्ड हैं नेशन को डिवाइड करने में, it was failed to the demand of the separate nation. ये फेल्ड हो जाता है, यानी कि अलग अलग डिमांड करता है ना, यानी कि मोहम्मद अली जिन्ना जी पाकिस्तान की डिमांड करते हैं तो ये डिवाइड नहीं होते हैं, ठीक है। अब करते हैं nineteen forty six, sixteen August nineteen forty direct action day. Direct action day violence हो जाता है हिंदू मुस्लिम्स में, बंगाल में, कलकत्ता बंगाल में। और जो है लीडर को मुस्लिम की तरह से लीड, मुस्लिम लीग को लीड करते हैं आपके मोहम्मद अली जिन्ना। और फिर होता है बंगाल, सी एम ऑफ बंगाल कौन बनता है, ये तो होते हैं शहीद, और उन ये होते हैं गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, कौन होते हैं फ्रेडरिक जॉन बैरो। फिर आता है माउंट बैटन प्लान 1947, जो कि पार्टिसिपेशन के लिए इंडिया के महत्व, बहुत महत्वपूर्ण है। Participation of India, Mountbatten plan तीन जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को आता है। उस टाइम पीएम इंग्लैंड कौन, इंग्लैंड के पीएम कौन थे, क्लीमेंट एटली, क्लीमेंट एटली।
क्लीमेंट एटली कौन थे उस टाइम? पीएम थे, कहाँ के? इंग्लैंड के, क्लीमेंट एटली। जब ये माउंटबेटन प्लान आता है तो माउंटबेटन प्लान जो 24 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को आता है, ये डिवाइड कर देता है इंडिया और पाकिस्तान को दो पार्ट्स में, ओके। पंजाब और बंगाल भी बढ़ जाता है। उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान बन जाता है चौ, चार, चौदह अगस्त, ओके, पाकिस्तान बन जाता है। उन्नीस उन्नीस सौ इकतीस में बांग्लादेश का पार्टिसिपेशन होता है पाकिस्तान से, लिबरलाइजेशन वॉर, लिबरलाइजेशन वॉर बोलते हैं। अब ये तो हो गया आपका कुछ चीज़ें, और मैं इसके बाद में कुछ चीज़ें आपको अब बताने वाला हूँ। और मैंने अभी आ, समाज के बारे में नहीं बताया, सोशल रिफॉर्मेंट के बारे में नहीं बताया, उसके बारे में बात करते हैं। इसमें क्या थे आपके सोशल रिफॉर्मेंट। अब कुछ सोशल रिफॉर्म्स हुए थे। सोशल रिफॉर्म्स मतलब जैसे ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज, ठीक है, ब्रह्म समाज की स्थापना हुई थी, किसने की थी? आपकी राजा राम मोहन राय जी ने। राजा राम मोहन राय जी ने स्थापना की थी किसकी? ब्रह्म समाज की, ठीक है। इन्होंने इससे पहले जो है 1814 में ही आत्मसभा की स्थापना की थी, अट्ठारह सौ चौवन में। ब्रह्म समाज की स्थापना की थी 1828 में, ओके, 1828 में, ठीक है। अब आगे चलते हैं। इन्होंने सती प्रथा को बैन किया था, सती प्रथा बैन करने में इन्होंने हेल्प की थी, ठीक है, ये भी याद रखना आपको। और इन्होंने एक सम, संवाद कौमुदी, संवाद, संवाद कौमुदी करके एक जर्नल लिखा था, संवाद कौमुदी, उन्नीस सौ अट्ठारह सौ उन्नीस में, ठीक। अब बात करते हैं, इन्होंने जो है हिंदू कॉलेज, हिंदू कॉलेज में जो है पार्टिसिपेशन किया था फाउंड करने के लिए। हिंदू कॉलेज, हिंदू कॉलेज कहाँ बना था? कोलकाता में। हिंदू कॉलेज बना था कोलकाता में, कोलकाता में। किसकी हेल्प की थी? डेविड हैरे की, डेविड हैरे की हैरे, डेविड हैरे, डेविड हेयर की बात हेल्प की थी इन्होंने। और ये वेदांता कॉलेज की स्थापना करते हैं, Vedanta college, Vedanta college, Vedanta college 1825 में, 1825 में। और इन्होंने कुछ चीज़ें लिखी हैं, उनके बारे में बात करते हैं। इन्होंने एक चीज़ लिखी थी, एक चीज़ लिखी थी इन्होंने, a gift, a gift to mono, monotheist, ठीक है, monotheist, a gift to monotheist. और लिखी टू तुहफत उल मुजाहुदीन, मुजाहुदीन, ठीक है, पर्शियन लैंग्वेज थी, 1809 में लिखी थी इन्होंने, ठीक है। ये पूरा था आपका ब्रह्म समाज और राजा राम मोहन के बारे में। फिर आते हैं आर्य समाज की बात, आर्य समाज, आर्य समाज, ठीक है। आर्य समाज की स्थापना 1875 में दयानंद सरस्वती जी करते हैं, दयानंद सरस्वती जी। इनका जो है मूल शंकर, मूल शंकर इनका ओरिजिनल नेम है मूल शंकर, ठीक है। और इनका जन्म कहाँ होता है? गुजरात में होता है 1824 में, 1824 में इनका जन्म कहाँ होता है? गुजरात में होता है, 1824 गुजरात में। अब आगे चलते हैं, आगे चलने से पहले देखो इन्होंने कुछ, इन्होंने स्लोगन दिया था, go back to Vedas, go back to Vedas, go back to Vedas, go back to Vedas, go back to Vedas किसने दिया था? आपका दयानंद सरस्वती जी ने।
ओके, अब हम आर्य समाज की बात करते हैं। आर्य समाज, आर्य समाज, आर्य समाज में मैंने बता दिया आपको Dayanand Saraswati, go back to Vedas हो गया और मूल शंकर हो गया आपका। और ये कहाँ फाउंड किया था, आर्य समाज की स्थापना कहाँ की थी, आर्य समाज की स्थापना कहाँ की थी, ये आप हम कमेंट, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ओके, ये क्वेश्चन आपको हो गया। इसका हेडक्वार्टर इस टाइम कहाँ है, लाहौर में है, ये भी याद रखना, ठीक है। और इस इनमें उन्होंने जो है कुछ बुक्स लिखी थी, जैसे कि सत्य, सत्यार्थ प्रकाश और वेद, वेद भाष्य भूमिका, वेद भाष्य भूमिका, ये इन्होंने बुक लिखी थी, ठीक है, ये इन्होंने बुक लिखी थी। और गुरुकुल पाठशाला की स्थापना की थी इन्होंने कहाँ, हरिद्वार में। गुरुकुल पाठशाला की स्थापना 1902 में कहाँ की थी, हरिद्वार में की थी, ठीक है। अब ये जो है, इतना, इतना हो गया हमारा। अब यंग, यंग बंगाल मूवमेंट के बारे में मैंने बता दिया था। अब बात करते हैं धर्म सभा। इसमें धर्म सभा में आपका, धर्म सभा में आपका बस ये याद रखना है, राजेंद्र, राजेंद्र, वो सॉरी, राजा राधा देवकांत, राजा राधा देवकांत जो है इसके फाउंडर थे, ठीक है। अ, उनकी लीडरशिप में इसकी स्थापना हुई, ठीक है। किसे, अ, मतलब यही ब्रह्म समाज आगे चल के बटेगा ना अलग-अलग पार्ट्स में, एक ब्रह्म समाज, एक होगा आपका वेदा समाज, ठीक है, दोनों में डिवाइड हो जाएगा। वेदा समाज किसने, ब्रह्म समाज ऑफ साउथ बोला गया जिसको, वेदा समाज को ब्रह्म समाज ऑफ साउथ, जिसे श्री, श्रीधरलू नायडू, श्रीधरलू नायडू ने स्टार्ट किया था, ठीक है, श्रीधरलू नायडू ने, श्रीधरलू नायडू, ओके। फिर आते हैं प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज की स्थापना की थी एम जी रानाडे ने, एम जी रानाडे 1867, 1867। और इससे कुछ रिलेटेड है, इसमें याद रखना, अ, डॉक्टर आत्माराम पांडुरंगा और आर जी भंडा, भंडारकर, ये नाम भी याद रखना, ओके, आर जी भंडारकर और पा-, डॉक्टर आत्मरंगा, आत्म, आत्मा राम पांडुरंगा, ठीक है। अब आते हैं स्वामी, अ, नारायण, अ, ये चलो छोड़ो, ये नहीं आता है। आते हैं Kuka movement, Kuka movement, Kuka movement कहाँ हुआ था? कूका मूवमेंट, कूका मूवमेंट हुआ था आपका 1865 में north west frontier, north west frontier में हुआ था, ठीक है। और किसने, बालक सिंह और बाबा, बाबा राम ने, बालक सिंह और बाबा राम ने इसे स्टार्ट किया था, बाबा राम, बाबा राम सिंह और बालक राम सिंह, भाई बालक राम सिंह, ठीक है। अ, इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? केशव चंद्र सेन, इसे आप याद रख लेना। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन की केशव चंद्र सेन ने। अब आते हैं थी, थियो, थियोसोसाइटिकल, थियोसफिकल सोसाइटी।
ओके, इसकी स्थापना किसने की थी, इसे याद रखना है, madam H P, madam H P Blavatsky. क्या याद रखना है? मैडम एच पी ब्लावत्स्की, ठीक है। और ओट, ओ, ओल कोट, ओल कोट याद रखना है। न्यूनो, न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क में इसकी स्थापना हुई थी, न्यूयॉर्क में। बाद में इसका हेडक्वार्टर जो है, इसे यहाँ बाद में, इस बाद में जो है इसे डेवलप किया गया इसमें बाद में, कहाँ बाद में डेवलप किया गया इसको इंडिया में, इंडिया में दिल्ली में इसका सेंटर बनाया गया दिल्ली में। ओके, और एनी बेसेंट ने जो है इसको लीड किया था कहाँ, इंडिया में, ये भी याद रखना। और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी, की थी एनी बेसेंट के द्वारा और मदन मोहन मालवीय 1916 में, 1916 में ये चीज़ मैंने बता दी थी आपको वीडियो में। और उसके बाद में बात करते हैं Deccan society of education. Deccan society of education जो है 1884, एम जी रानाडे और आगरकर, जी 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 आगरकर और चिबदोनकर, वी जी चिबदोनकर, ये फाउंडर थे, ठीक है। फर्गुसन कॉलेज की स्थापना करते हैं यही लोग आगे चल के। ओके, अब बात करते हैं सेवा सदन। देखो एक चीज़, हेडक्वार्टर जो था थियोसॉफिकल सोसाइटी का 1882 में तमिलनाडु, तमिलनाडु अदियार में, तमिलनाडु अदियार, अदियार में एस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है, तमिलनाडु अदियार में। अब बात करते हैं सेवा सदन। सेवा सदन, सेवा सदन को फाउंड किसने किया था, बस ये आता फाउंड किसने किया था 1885 में जो है बहरम जी, बहरम जी मालावारी, बहरम जी, बहराम जी एम मालवारी ने इसे स्थापना की थी, ठीक है। फिर आपका ये हो गया सब चीज़। और इसके बाद में बात करते हैं हम कुछ जैसे कि कुछ रिवोल्ट्स हुए थे जो होते ट्राइबल्स मूवमेंट्स। ट्राइबल्स मूवमेंट्स की बात करते हैं, ट्राइबल्स मूवमेंट्स हुए थे उनकी बात करते हैं। तो पहला ट्राइबल्स मूवमेंट्स याद रखना आपका Kol uprising, Kol uprising, Kol uprising हुआ था कहाँ, कहाँ हुआ था, किस ईयर में हुआ था? देखो हुआ तो कई बार था, ये 1824 से याद रखना 1899 तक चला था। कहाँ हुआ था? गुजरात में। फिर आते हैं भील्स, भील अपराइजिंग, भील अपराइजिंग ये कहाँ हुआ था? 1818 से 1831 तक चला था वेस्टर्न घाट्स पर। और एक याद रख, दो तीन आपको याद रखने हैं, एक आप याद रखना है आपको, बिरसा मुंडा, यानी कि Munda revolution, Munda revolt, Munda revolt, Munda revolt याद रखना है आपका। छोटा नागपुर प्लेटी, छोटा नागपुर एरिया में हुआ था ये 1899 और नाइन उन्नीस सौ के बीच में हुआ था, ठीक है। एक हुआ था Ramsai revolt, Ramsai revolt, Ramsai, Ramsai revolts, ये हुआ था वेस्टर्न घाट्स में और 1882 से 1829 ये था इतना। एक आता है आपका Santhal revolution, Santhal revolution, Santhal revolution कब कब हुआ था? 1855 टू 1856 ऑप्शन में आएगा, टिक कर देना है, ठीक है। और इससे बाद में आपका ये पूरी होगी आपकी मॉडर्न हिस्ट्री, और कुछ तो नहीं बचा आपका, जैसे कि कह सकते हैं, जैसे क्या नहीं बचा और क्या बच गया आपका, सारे रिवोल्ट्स हो गए और कुछ न्यूज़पेपर्स, अच्छा न्यूज़पेपर्स रह गए थोड़े से, ठीक है। कुछ न्यूज़पेपर, कुछ बुक्स के बारे में बात करते हैं, चलो ठीक है। देखो महात्मा गांधी जी की मैंने बता दी थी, और सबसे पहले बात करते हैं जवाहरलाल नेहरू की बुक्स के बारे में। जवाहरलाल नेहरू की बुक्स के बारे में, डिस्कवरी ऑफ इंडिया और नेशनल हेराल्ड, नेशनल हेराल्ड इनकी थी, white tiger in with with tiger और साउथ एशिया इनकी थी। ओके, महात्मा गांधी की मैंने बता दी। और मदन मोहन मालवीय की थी हिंदुस्तान और लीडर, मदन मोहन मालवीय की थी हिंदुस्तान और लीडर, याद रखना हिंदुस्तान और लीडर। और राजा राम मोहन राय की सारी बता दी। और अब बात करते हैं एनी बेसेंट की, न्यू इंडिया और कॉमनवेल्थ बता दी थी। बाल गंगाधर तिलक की चीज़ रह गई थी, बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक, बी जी तिलक जी की दो, दो, दो इन्होंने लिखी थी, दो चीज़ें लिखी थी, एक लिखी थी केसरी और एक लिखी थी मराठा। ये थी इंग्लिश में, ये थी मराठी में। ओके, उल्टा था इनका, ठीक है, याद रखना। ओके, ये लिखी थी इंग्लिश में, ये लिखी, ये लिखी थी मराठी में, ठीक है। अब आके दर्पण, दर्पण किसका वर्क था? बाल, बाल शास्त्री जम्बेकर, जम्बेकर याद रख लेना, ठीक है। अब नील दर्पण किसने लिखी थी? देशबंधु, ये भी याद रखना, नील दर्पण। एक आते हैं ई वी रामास्वामी नैयर, याद रखना, इन्होंने सेल्फ, सेल्फ 1921 में सेल्फ, सेल्फ, सेल्फ मूवमेंट चलाया था 1921 में, ये भी याद रखना आप, ई वी स्वामी नायकर, ठीक है, ये याद रखना। गुलाम हुसैन ने इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था, यानी इंकलाब जिंदाबाद लिखी थी, सॉरी। और अब चलते हैं इंडिया विंस फ्रीडम किस थी? M Maulana Abul Kalam Azad, India wins freedom Maulana Abul Kalam Azad. M N Roy की बुक थी इंडिया इन ट्रांजिशन, ये नहीं याद करनी है आपको, याद करना है।
हाँ एक सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में रह गया, और उन्नीस सौ कुछ बात रह गई, उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ उनतालीस ये सेशन थे। ये होता है हरिपुरा सेशन, ये होता है त्रिपुरा सेशन, ठीक है। ये मध्य प्रदेश, ये आपका गुजरात। हरिपुरा सेशन जो है इसमें सुभाष चंद्र बोस जी जो है लीडर बन जाते हैं, जीत जाते हैं, लीडर बन जाते हैं, प्रेसिडेंट, ठीक है। महात्मा गांधी जी इनसे खुश नहीं थे, इनकी आइडियोलॉजी से खुश नहीं थे और इनमें फूट डलती है बाद में। और उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनतालीस में भी यही बन जाते हैं। पी वी सीतारामैया को हरा के उन्नीस पी किसे हराते हैं, पी वी सीतारामैया, जो कि गांधी जी की तरफ से लड़ते हैं। अब गांधी जी की तरफ से जो लड़ रहा है वो हार जाता है तो गांधी जी को दुख तो होगा ही, तो ठीक है, यहाँ से जो है यहाँ से चले जाते हैं सुभाष चंद्र बोस लीडरशिप को छोड़ के। उसके बाद में लीडर किसे बनाया जाता है, प्रेसिडेंट किसे बनाया जाता है, राजेंद्र प्रसाद को बनाया जाता है, ठीक है, ये भी याद रखना। उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनतालीस में आज़ाद हिंद फौज की स्थापना करते हैं कौन, आपका ये सुभाष चंद्र बोस जी, सुभाष चंद्र बोस जी करते हैं उन्नीस सौ उनतालीस में। और ये एक रेजिमेंट होती है, रेजिमेंट रानी लक्ष्मी रेजिमेंट, ये रानी लक्ष्मी रेजिमेंट को बनाते हैं कौन, सुभाष चंद्र जी बोस। उसके बाद में क्या होता है, उसके बाद में जब सुभाष चंद्र जी बोस जो है, चलो इतना हो जाता है। अब उन्नीस सौ उनतालीस की बात हो गई, जो होता है आपका सुभाष चंद्र बोस उन्नीस सौ उन्नीस सौ जैसे इन्हें पुलिस कैप्चर कर लेती है उन्नीस सौ उनतालीस में, मतलब उन्नीस सौ उनतालीस में पुलिस कैप्चर कर लेती है, ये भागते हैं यहाँ से बर्लिन, बर्लिन जाते हैं उन्नीस सौ इकतालीस में, उन्नीस सौ इकतालीस में बर्लिन जाते हैं, ठीक है। बर्लिन जाने के बाद सुभाष चंद्र बोस जो है, सॉरी सुभाष चंद्र बोस अब करते हैं इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना, Indian National Army, Indian National Army Azad Hind Fauj की उन्नीस सौ बयालीस में करते हैं। इसके फाउंडर थे कैप्टन मोहन सिंह, और इसे बाद में एस्टेब्लिश कर देते हैं, चलाते हैं, मतलब यही आपके सुभाष चंद्र बोस जी, ठीक है। और आपका फिर आता है वेवेल प्लान भी हो गया था, फर्स्ट सेशन ऑफ, ये रहा सारा आपका मॉडर्न हिस्ट्री, जो आपको बस इसमें एक चीज़ रह गई है जो आपकी रह गई है, कह सकते हैं आप जो वायसराय के बारे में जो बताना था वो वायसराय के वीडियो में बना दूंगा। ओके, ये इतनी सी वीडियो थी, आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और कमेंट में कमेंट करना। जय हिंद, जय भारत।